वर्ल्ड का सबसे बड़ा टोनामेंट यानि कि ICC वर्ल्ड कप 2019 में सबसे बड़ा मुकाबला जो कि इंडिया वर्सिस पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा जबदस्त हाई वर्टेज मुकाबला 16 जून को तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बारत बनाम पाकिस्त के बीच होने वाले इस जबरदस्त रुमांचक मुकाबले की बारे में बात करने वाले हैं कि कौन से 11-11 खेलेंगे तो ने टीमों की तरफ से इस हाई वल्टेज मुकाबले में और साथ जिसात आपको बताएंगो कि ये मेंछ पर कहा और कौन से स्टैडियम में खेला जाए और यह में इस कितने बज़े से स्टार्ट होगा और कौन सीटी में ज्यादा मजबूत दोस्तों पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में शुरूत लेकर लास तक पूरी वीडियो देखते रहें दोस्तों वीडियो मागे बढ़ने से पहले अगर आप भी इंडिया वर्स प भारत बराम पाकिस्तान के बीची है मैच वर्ल्ड कप में 16 जून दो हाजरो निस संडे को खेला जाएगा मैंचेस्टर के उल्ट्रा फूड के स्टेडियम में जो कि यह मैच साम को तीन बज़े से स्टार्ट होगा यानि कि 3 पीम से इंडिया टाइम के हिसाब से तो एपाक करते हैं देंगे तो मैं इसके बार नमबर दो परूंगे सीखर देवन जब अदस विश्फोट अकॉपनल बल्लेबाज जो कि दोने बल्लेबाज इस टाइम पर काफी सांधार फॉर्म में चल रहे हैं अगर बात किया नमबर तीन की तो नमबर तीन परूंगे दारानमसीन यानि की टीम इंडिया के कप्तान और बेट्समेन विराट कोली जो कि सबसे जारा भरोसेमन बल्लेबाज माने जाते हैं भारतिये टीम के और इनसे काफी ज़्यादा उम्मीद होगी एक जब अदस पारी खेलकर टीम इंडिया को जिताने की वह एक अनम बात के नमबर चार क की बल्लेबाज करेंगे और साथ ही साथ चीखासी गेड़ बाजी बेग करते हैं अगर बात किजा नमबर पांस की तो नमबर पांस परोंगे सबसे दरा एक्स्पिरियंस जो कि जब अदस विकेट की पर बल्लेबाज महेंदा सिंग धोनी जो कि यह इस टाइम पर काफी चल रहे हैं जो कि नोने अपने बल्ले और गेड़ दोनों से जब अदस पर दो खिलाड़ों का नाम सामने आ रहा है जो कि नमबर एक पर कैदार जादो अगर कैदार जादो वेल्डेकप से पहले फिट हो जाते हैं तो कैदार जादों ही खेलते वें दिखाई देंगे यह पर सेंता है वरना फिर उनकी जगह पर जटे जाओ को खिलाए जाएगा तो इसके बार नमबर आठ परोंगे जब अदस चाना में इस्पिनर कुल दी प्यादो तो इसके बार नमबर नो परोंगे जो अंदर चेहले बहतरीन लेग स्पिनर अगर बात कि यह नमबर दस की तो स्पॉंदर किया है नोंस्ट्रा प्रो एप ने जो कि कमाल का एप है पावरट बाई प्यटियम आप सभी लोग बड़े यह आसाने से कमा सकते हैं कुछ इसी सिंपल किफ़िए कि जब आप देगर जैसे कि कौन ती टीम जीडेगी है मैच कौन तीम हारेगी है मैच और कौन कि टीम कितना जादा रहने स्कोर करेगी तो भी इस एप को डाउलोड करिया जो कि लिंग डिस्क्रिप्शन में मौजूद है डाउलोड करते ही आप को लेडिये सो रिप्य बोनस में मिल जाएंगे अब अगर हम बात करें पाकिस्तान टीम की पलेइंग 11 की इंडिया के खिल संदार फर्म में चल रहे हैं जो कि यह दोनी बल्लेबाज ओपनी के बल्लेबाज करते हैं इंडिया के खिलाफ अगर बात किजए नमबर तीन की तो नमबर तीन पुरों के बाबाराजम पाकिस्तान टीम के सबसे जारा भरोसेमंद बल्लेबाज जो कि यह भी काफी संदार दिखाई दे रहे हैं और इन पर पाकिस्तान के टीम काफी जादा डिपेंड होगी क्योंकि यह लगबग हर मैच में जब अधरस परफार्मेंस करके दिखाते हैं वह एकर हम बात के नमबर चार की तो नमबर चार परों के प्रोफेसर यानिकी मुहम्मद हफीज जो कि एक ब जब अधरस इटिंग बल्लेबाजी करते हैं और जिस भी मैच में इनका बल्ला चलता है पूरा मैच प्लेड कर रख देते हैं अगर बात कीज़ें नमबर साथ की तो नमबर साथ परोंगे पाकिस्तान टीम के वेकर टेकर फास्ट बॉलर जबकी नमबर दस परोंगे मुहम् पाकिस्तान टीम की प्लेइंग 11 वर्ल्ड कप दो आदरों निस में इंडिया के खिलाफ होने वाले इसे मैच के लिए दोस्तों यह दोने टीमों की संभावथ प्लेइंग 11 यानि की प्रोबेबल प्लेइंग 11 जो की टीम इंडिया में विजय संकर अगर खराफ फोंगे चलत पाकिस्तान टीम की तो पाकिस्तान के टीम में आसिफ अली के आने से सुहेम मली के जगा नहीं बनती है हाले कि अगर इमाद वसीम खराफ फोंगे चलते है तो इमाद वसीम के जगा पर हारिय सुहेल या फिस सुहेम मली को खिलाए जा सकता है तो गाइस आपके इसाफ इन द झाल झाल